दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को हैप्पी दीपावली और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे। फ्रेंड, आज के इस वीडियो के अंदर तीन ऐसा लोन कंपनी मैं आपको बताने वाला हूं जिस लोन कंपनी से लोन लेने के लिए ना तो आपको बैंक स्टेटमेंट लगेगा, ना ही बैंक प्रूफ लगेगा, ना ही किसी प्रकार का आईटीआर फाइल करना है। सिर्फ आधार कार्ड की मदद से आप जो है लोन ले सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर आपको भी दीपावली में लोन का रिक्वायर्ड है, अगर आपके पास पैसा नहीं है, आप शॉपिंग करना चाहते हैं, या तो फिर आपको पैसे की इमरजेंसी है और आपने काफ़ी जगहों पर ट्राई किया हुआ है लेकिन आपको लोन नहीं मिला है, तो इस वीडियो के साथ बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर एक नहीं बल्कि तीन ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिस एप्लीकेशन पे सिर्फ एक मिनट के अंदर आप लोन ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Murari Goswami और अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल वाला नोटिफिकेशन को बेल आउ करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इंफॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूं। तो जो भी लोन कंपनी में आज को आप लोगों को बता रहा हूं फ्रेंड, उसमें मैं विद प्रूफ आप लोगों को दिखाऊंगा। तो देखिए, पहले नंबर पे जो लोन कंपनी है जिससे आप personal loan ले सकते हैं Without income proof, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ में, उस कंपनी में का नाम यहाँ पे आपका नाम है किस्त, ठीक है। ये लोन कंपनी जो है किस्त 10 मिलियन से भी ज़्यादा एप्लीकेशन का डाउनलोड है। और यहाँ पे मैं आप लोगों को विथ प्रूफ दिखा रहा हूँ, 6000 का लोन मुझे इस कंपनी से मिला हुआ है, जिस पैसे को मैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर भी ट्रांसफर कर लिया हूँ। और इस लोन को लेने के लिए ना तो आपको इनकम प्रूफ लगेगा, ना ही आईटीआर फाइल लगेगा, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ में इस कंपनी से आप personal loan ले सकते हैं, ठीक है। तो ये पहला कंपनी है किस्त, जिससे आप instant personal loan ले सकते हैं। ये कंपनी आपको पूरे तीस हज़ार का personal loan प्रोवाइड करवाता है विदाउट इनकम प्रूफ का, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे कौन सा कंपनी है जिससे आप इनक विदाउट इनकम प्रूफ दिए हुए, विदाउट बैंक स्टेटमेंट दिए हुए लोन ले सकते हैं, तो उस कंपनी का भी मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं प्ले स्टोर पर, क्योंकि फ्रेंड देखिए आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर बेस्ट ऐसा लोन कंपनी बताइए जिसमें कोई भी Documents नहीं लगे। हाँ, जैसे कि इनकम प्रूफ वगैरह नहीं लगे, आधार कार्ड पैन कार्ड तो बेसिक चीज़ है, वो तो आपको लगेगा, ये आइडेंटिटी वेरिफिकेशन होता है। दूसरा जो एप्लीकेशन है जिससे आप लोन ले सकते हैं उसका नाम है स्मार्ट कॉइन, ठीक है। स्मार्ट कॉइन यहाँ पे इसका भी 10 मिलियन डाउनलोड है। जो भी लोन कंपनी बता रहा हूँ वो फुल्ली एनबीएफसी से रजिस्टर है, इसलिए निश्चिंत होकर अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से अप्लाई कीजिए, लोन लीजिए, सही टाइम पर पेमेंट कीजिए, कोई भी दिक्कत होने वाला नहीं है। चलिए एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। यहाँ पे मैं आपको विथ प्रूफ दिखा रहा हूँ, कोई जो भी लोन कंपनी में आपको दिखाऊंगा विथ प्रूफ दिखाऊंगा। देख सकते हो मैं यहाँ पे अपना पिन डालता हूँ, पिन यहाँ पे मैंने बना रखा है। तो यहाँ पे ये कंपनी देखिए, यहाँ पे तीन हज़ार का लोन मुझे यहाँ पे ऑफर किया हुआ है। और इस लोन को अगर मैं बैंक पे ट्रांसफ़र करना चाहूँ, ऐड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करूँगा, यहाँ पे बैंक डिटेल्स डाल दूंगा, ठीक है। Bank account number, re account number, IFSC code, इतना डिटेल्स डालने के बाद ये जो पैसा है मेरा इंस्टेंट मेरे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगा। चलिए एप्लीकेशन के बारे में कुछ प्रोसेस आप लोगों को दिखा देते हैं, क्या करना होता है, कैसे कर कर लोन मिलता है। इसके अबाउट सेक्शन पे चलते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं।
देखिए स्मार्ट कॉइन जो कंपनी है वो आपको personal loan और instant loan दो प्रकार का लोन प्रोवाइड करवाता है। पूरे अट्ठारह हज़ार एरिया का जो पिन कोड है वहाँ पे आपको ये कंपनी लोन प्रोवाइड करवाता है। नौ मिलियन से भी ज़्यादा हैप्पी इनका कस्टमर है। नौ मिलियन से भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने लोन लिया हुआ है और इस कंपनी से खुश हैं। चलिए आगे देखते हैं और कंपनी के बारे में क्या बताया गया। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप चालीस हज़ार का लोन लेते हैं तो यहाँ पे जो भी आपको इंटरेस्ट लगता है एक साल के लिए, ठीक है, वो आपको टोटल यहाँ पे पाँच हज़ार छः सौ अठहत्तर रुपये, जिसमें आपका जीएसटी शामिल हो जाता है, ठीक है, प्रोसेसिंग फ़ी, ये सारा चीज़ मिला जुला के आपको पाँच हज़ार छः सौ अठहत्तर रुपये एक साल के अंदर ज़्यादा लगता है चालीस हज़ार के ऊपर में। तो आप अपने अकॉर्डिंग से अपना जितना भी आपका ज़रूरत है उस हिसाब से आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे। कंपनी आरबीआई से फुल्ली रजिस्टर है, इसलिए निश्चिंत होकर अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम Documents पे आपको लोन देता है, जैसे कि मैंने शुरुआत में ही बताया आपको। आपका personal loan यहाँ पे चार हज़ार से एक लाख तक के बीच में आप ले सकते हैं। जैसे कि अगर आपको पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार का ज़रूरत है तो आप उतना के लिए अप्लाई करेंगे और मैक्सिमम आप एक लाख तक का लोन ले सकते हैं। अप्रूवल टाइम यहाँ पे पाँच मिनट का मैक्सिमम हो सकता है, लेकिन पाँच मिनट नहीं लगता है, सिर्फ एक दो मिनट के अंदर ही आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है। देखिए कंपनी से अगर आपको किसी प्रकार का मदद चाहिए तो यहाँ पे इनका Facebook ID, mail ID, Instagram सभी प्रकार का यहाँ पे अब दिया हुआ है, तो इस कंपनी से डायरेक्ट यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं फ्रेंड्स तीसरा एप्लीकेशन जिससे आप Without income proof दिए हुए लोन ले सकते हैं। तो तीसरा एप्लीकेशन कौन सा है? तीसरा एप्लीकेशन का नाम मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तीसरा एप्लीकेशन का नाम है ब्रांच, जो personal loan ये भी प्रोवाइड करवाता है। ये आपको कंपनी पचास हज़ार का personal loan प्रोवाइड करवाता है। दो से तीन परसेंट के बीच में आपका इंटरेस्ट लग सकता है। मिनिमम आप साढ़े सात सौ का लोन ले सकते हैं, मैक्सिमम आप पचास हज़ार का ले सकते हैं। Documents में क्या लगेगा? Documents में इनका भी वही क्राइटेरिया है, आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से ये इस कंपनी से आप लोन ले सकते हैं। पाँच हज़ार का personal loan अगर आप लेते हैं इस कंपनी से तो टोटल जो यहाँ पे दो महीना का जो किस्त होगा छब्बीस सौ बावन, यहाँ पे टोटल तिरपन सौ रुपये आपको पेमेंट करना होगा। थोड़ा यहाँ पे इंटरेस्ट ज़्यादा है, लेकिन आप इस कंपनी से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो कंपनी है ये फुल्ली एनबीएफसी से रजिस्टर है, नो पेपर वर्क, ठीक है, पूरा डिजिटल प्रोसेस करना है, कोई भी फिजिकल Documents यहाँ पे नहीं लगता है। क्या है प्रोसेस? तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, या तो फिर आप प्ले स्टोर से भी डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया। तीन ऐसा एप्लीकेशन बताया जो फुल्ली एनबीएफसी से रजिस्टर है, पेपरलेस है और 100% fast approval देता है। तो इन तीन कौन लोन कंपनियों से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी अगले वीडियो।